नमस्कार आप देख रहे हैं SPN 9 News ये वक्त ऐसा है जब लॉकडाउन के बावजूद कोरोना का कहर दिनों दिन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है ऐसे में अगर ज़रा सी लापरवाही की गई तो बना-बनाया महौल तुरंद बिगड़ जाएगा मगर क्या हो जब खुद मुख्यमंत्री ही सोशल डिस्टेंसिंग की परिभाशा को नजर अंदास कर दे जी हाँ जारखंड में इस वक्त कोरोना के कुल 29 मामले सामने आ चुके हैं और इनमें से भी जादतर मामले रांची के हिंदपीडी इलाके से हैं हिंदपीडी के पूरे इलाके में परशासन जादा मुस्तैद और सजग दिख रहा है वहीं इस इलाके में जारखंड के मुख्यमंत्री हेमत सोरेन अपने काफिले के साथ गुरू नानक स्कूल पहुँचे जहां परशासन ने कंट्रोल रूम भी बनाया है यहां पहुँचकर मुख्यमंत्री ने जरूरत मंदों के लिए राहत समगरी को रवाना किया और इस दोरान राजधानी राची के डीसी, एससपी और अन्या अलादिकारी मुझूद थे लेकिन तस्वीरों में देखा जा रहा है कि कोरोना से बचने के लिए जिस सोशल डिस्टेंसिंग की बातें सरकार आये दिन करती है, उसकी यहां पर कमी साफ साफ नजर आई इस पर राज्ये के भाजपा नेता भी कटाक्ष के अंदाज में सला देते नजर आई जार्खन राज्ये के भाजपा परवक्ता प्रतूल शहादेव ने बकायदा ट्वीट कर कहा कि माननिय मुख्यमंत्री जी आपका संक्रमन्ट से दूर रहना बड़ा महत्वपून है लेकिन आप सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ही नहीं करते हैं और ये आप से मेरा साथवा आगरा है किर्पया जनता के सामने सोशल डिस्टेंसिंग का आदर्श प्रस्तूत करें फिलहाल बीजे भी परवक्ता की बात अपनी जेगे सही है क्योंकि पूरे जार्खन में अब तक 29 मरीज कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और इन में से दो की मोत हो गई है अगर खुद मुख्य मंत्री सोशल डिस्टेंसिंग का आदर्श पेश नहीं करेंगे तो फिर जनता क्या उमीद रखी जा सकती है धन्यवाद